हेलो फ्रेंड्स, मैं Neeru Jindal Shri Hari crochet knitting channel की तरफ से आप सब बहनों का अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। देखिए आज मैं फ्लावर वाली ये एक ड्रेस लेकर आई हूँ आपके लिए। देखिए इसको मैंने छोटे साइज़ में बनाया है। ये चार से पाँच नंबर तक के ladoo gopal जी के लिए है। देखिए इसके जो बीच का साइज़ है वो छः नंबर के लिए बनेगा। अगर आपको छः नंबर के लिए इतना ही चाहिए तो आप इतना भी बना सकते हैं। देखिए ये मैंने आठ नंबर के लिए बनाया है, आठ और नौ नंबर के लिए। देखिए इसके अंदर मैंने जो ये वाला वर्क इसके अंदर किया है, यहाँ पे मैंने इसके अंदर बीडिंग भी कर दी, इसके अंदर नहीं की है। आपको जिस तरह से ठीक लगे आप उस तरह से बना सकते हैं। देखिए इस तरह से भी अच्छी लगती है और बीडिंग से भी अच्छी लगती है। देखिए अगर आपको ये ड्रेस पसंद आई प्लीज़ लाइक कीजिए। लाइक करने से देखिए मुझे पता चलता है कि एक आप हमारे से अटैच हैं, आपको हमारी जो भी वीडियो है अच्छी लग रही है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है इस ड्रेस के लिए। प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल पर क्लिक करें और ऑल पर ज़रूर क्लिक करें ताकि जो भी नई वीडियो डालते हैं उसकी नोटिफिकेशन जाए। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि हमने कैसे किया है। प्लीज़ पहले बनाने से पहले एक बार आप सारी वीडियो को चेक किया कीजिए, उसके बाद आप बनाना स्टार्ट करें। देखिए जो जो भी आपको अच्छी लगे आप उस तरह से बना सकते हैं। देखिए इसके अंदर मैंने ग्यारह नंबर का क्रोशिया यूज़ किया है। वूल आप कोई भी ले सकते हैं, ज़्यादा मोटी वाली वूल आप यूज़ ना करें। चलिए बनाना स्टार्ट कर। देखिए ये आठ नंबर की ये चोली मैंने बना कर रखी है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। देखिए इसके अंदर हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस राउंड हमने देखिए इसके अंदर चोली के डाले हैं। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः राउंड के बाद हमने डिवाइड किया, एक दो एक दो तीन चार, चार नीचे डाल दिए हमने। देखिए इस तरह से। और ये वाला जो एक राउंड मैंने नीचे घेरे का बना लिया है। देखिए इसको हम हर बार हर एक किसी भी साइज़ के लिए बनाते हैं तो इसी तरह से स्टार्ट करते हैं। एक एक चैन में एक डबल क्रोशिया, एक में दो, एक में एक, एक में दो, इस तरह से मैंने ये फर्स्ट राउंड लगा लिया है। देखिए सेकंड राउंड में देखिए इसके अंदर हमने यहाँ पे मैंने एक बनाया, अब यहाँ पे दूसरी में बना लिया दो। देखिए अब हमने देखिए एक दो, पहले हमने एक छोड़कर दूसरी चैन में बढ़ाया था, अब दो छोड़कर तीसरी में, फिर तीन छोड़कर चौथी में, फिर पांच छोड़कर छठी में, इस तरह से एक एक डबल क्रोशिया बढ़ाते हुए हमने जाना। देखिए इसकी हम कम से कम पाँच छः छः राउंड लगा लेते हैं इस तरह से। एक एक डबल क्रोशिया को बढ़ाते जाएं तो उसके बाद हमने इंक्रीज़ करना है। इस तरह से छः राउंड कम से कम लगाकर फिर देखते हैं कि कितना होता है, क्योंकि उसके नीचे हमने इसके फ्लावर बनाने हैं। चलिए इसको बना लेते हैं हम। देखिए इस तरह से हमने ये बना लिया है। देखिए इसके अंदर हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात राउंड लगा लिए हैं मैंने। देखिए जो सेवन्थ राउंड था उसके अंदर मैंने कोई भी डबल क्रोशिया यहाँ पे बढ़ाया नहीं है, सेम पे सेम लगा लिया है एक राउंड। देखिए इस तरह से ये बन गया है। अब देखिए हमने नीचे इसके राउंड लगाना है। देखिए ये मैं आठ नंबर की ड्रेस है जो थोड़ी शॉर्ट में बना रही हूँ। अगर आपको इसको ज़्यादा बड़ा घेरा चाहिए तो आप और भी बना सकते हैं, क्योंकि देखिए इसके नीचे अभी फ्लावर भी बनेगा तो इसका डायमीटर अभी और भी बढ़ेगा। देखिए इसका डायमीटर अभी आठ इंच अभी भी हो गया है। चलिए हम आगे बनाते हैं। देखिए अब हमने क्या करना है, देखिए अब हमने यहाँ पे हमने एक चैन बनानी है। एक चैन बनाकर हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चैन बनानी है। और नीचे से देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच स्किप करने के बाद हमने सातवीं चैन में हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर से एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चैन लेंगे, नीचे से पाँच स्किप करेंगे और सिक्स के अंदर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से हमने एक दो तीन चार पाँच छः। देखिए आप जो हमारा ये लास्ट वाला राउंड है इसके अंदर आप इसको आ, सारे आ, मतलब जो भी डबल क्रोशिया आप इसको काउंट कर लें। काउंट करने के बाद देखिए ये हमारे पास है जितने डबल क्रोशिया आप इसको काउंट कर लें। काउंट करने के बाद आप उसे सिक्स में डिवाइड कर लें, क्योंकि हमने देखिए जी पाँच हमने यहाँ पे छोड़ने हैं और सिक्स में हमने सिंगल क्रोशिया बने, सिक्स में डिवाइड कर लें। देखिए जो हमारे पास है ये तैयार होंगे, ये देखिए हमें इवन नंबर में होने चाहिए, ऑड नंबर में नहीं। बारह चौदह सोलह अठारह बीस इस तरह से होने चाहिए, ग्यारह तेरह पंद्रह में नहीं होने चाहिए, तो हमारा डिज़ाइन ठीक नहीं आएगा। तो आप इस तरह से अगर एक दो आपके यहाँ पे कम हो तो आप एडजस्ट कर लें बनाने में। अगर एक दो ज़्यादा हो तो कहीं पे मतलब पाँच की जगह पे छः छोड़ दें, अगर कम हो तो छः की पाँच की जगह आप चार छोड़ दें। इस तरह से हमने एडजस्ट कर लेना है, बट इसे इवन में बनाने हैं, इवन नंबर में। चलिए हम इस राउंड को कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच, नीचे से पाँच स्किप करेंगे, सात चैन बनानी है और सिंगल क्रोशिया बनाना है। इस तरह से हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं।
देखिए अब हमने यहाँ पे सात चैन बना ली है। देखिए इसकी फर्स्ट वाली जो चैन है वहाँ पे हम स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। देखिए यहाँ पे जॉइंट हो गया। अब इसको हमने कट कर देना है। देखिए अब हमने ये महरून कलर लगाना है हमने, जो मैंने इसके ऊपर बीडिंग की है। देखिए मैं आपको बताऊं, देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सतारह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस। देखिए हमारे पास, मेरे पास ये बारह बाईस आ गए हैं। देखिए आपके पास ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि इवन नंबर में आने चाहिए, ये ऑड नंबर में नहीं आने चाहिए। अठारह बीस सोलह चौदह जितने भी आपने रखने हैं, जिस हिसाब से आपने जितने नंबर की ड्रेस बनानी है उस हिसाब से आपने इसको बनाना है। देखिए अब हम इसका नीचे ये मैरून वाला कलर मैं लगा रही हूँ। देखिए अब हमने क्या करना है, इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे। देखिए जो हमारा ये सिंगल क्रोशिया है इसके ऊपर से, देखिए सिंगल क्रोशिया के ऊपर जो ये चैन बन जाती है इसके ऊपर हमने धागे को अटैच करेंगे। सिंगल क्रोशिया ही हमने बनाना है। देखिए ये सिंगल क्रोशिया बन गया है हमारा। अब देखिए जो हमने ये सात की चैन बनाई थी इसके अंदर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। देखिए हमने नौ सिंगल क्रोशिए इसके ऊपर बनाने हैं। ये सात जो चैन बनाई थी हमने, देखिए इसके ऊपर नौ बनाने हैं। अब हमने देखिए एक सिंगल क्रोशिया इसके ऊपर सिंगल क्रोशिया के ऊपर बनाना है इस तरह से। अब देखिए नाइन सिंगल क्रोशिया फिर नेक्स्ट वाली चैन पे हमने बनाना है, जो सेवन्थ की चैन बनाई थी हमने। इस तरह से देखिए हमने ये राउंड को कंप्लीट कर लेना है।
इस तरह से अब हमने सिंगल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से हमने इस राउंड को कंप्लीट कर लेना है। देखिए हमारा ये राउंड इस तरह से ये कंप्लीट हो गया है। देखिए अब हमने क्या करना है, यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। देखिए हमने आठ चैन बना लेनी है। आठ चैन बनाने के बाद हमने कॉम्प्लेक्स स्टिच बनाना है। उसके लिए देखिए हमने क्या करना है, सबसे पहले क्रोशिए पर चार बार बल लेंगे, एक, दो, तीन और चार। चार बार बल लेने के बाद देखिए जो हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाया था वहाँ पे हमने देखिए इस तरह से पहले एक लूप निकालना है। अब देखिए हमने दो का एक किया, फिर दूसरी बार दो का एक किया, फिर तीसरी बार दो का एक किया, फिर फोर्थ चौथी बार दो का एक किया। अब इसको नहीं करेंगे। अब देखिए हमने फिर से दो बार बल लेना है। दो बार बल लेकर देखिए हमने जो ये बनाया है इसकी जो फर्स्ट वाली चैन है, देखिए थोड़ा सा आपको मैरून की वजह से चाहे ना दिखाई दे, देखिए इसकी फर्स्ट वाली चैन के दोनों स्टिच में से हमने निकालना है इस तरह से, दोनों धागे लेने हैं हमने। अब देखिए इसमें से हमने पहले तो इसको निकालना है। अब देखिए हमारे पास एक बार निकाला और दो बार निकाला, दो बार निकालना है हमने। देखिए अब हमारे पास तीन हो गए। अब फिर से मैं दो बार बल लूँगी और इसी में से हमने दोबारा से बनाना है। पहले धागा निकाला, फिर एक बार निकाल दिया दो का एक, फिर दूसरी बार दो का एक। देखिए अब हमारे पास क्रोशिए पे चार हो गई हैं। अब फिर से हमने दो बार बल लेना है, फिर यहीं से हमने दोबारा से निकालना है। इस तरह से बल लेना है, एक बार निकालना, दो बार निकाला। देखिए अब हमारे पास यहाँ पे पांच हो गए हैं। अब पांचों को इकट्ठा निकाल देंगे हम इस तरह से। अब हमने फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ चैन डालने के बाद देखिए इसको हमने यहाँ पे ज्वाइंट करना है, जो हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाया था, यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाना है। इस तरह से हमने ये बनाना है, इस तरह से ये। अब हमने फिर से आठ चैन लेनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ चैन लेने के बाद देखिए अब हमने क्या करना है, चार बार बल लेना है, एक, दो, तीन, चार। चार बार बल लेने के बाद देखिए हमने यहाँ पे कर चुके हैं। अब नेक्स्ट वाली जो हमारा सिंगल क्रोशिया है, यहाँ पे इसके ऊपर हमने यहाँ पे पहले तो धागे को निकालना है। देखिए अब हमने एक बार दो का एक किया, दो बार, तीन बार, चार बार। अब इसको नहीं करना हमने, ये धागे को हमने रखना है। अब दो बार बल हमने और लेना है। दो बार बल लेकर देखिए जो हमारा ये फर्स्ट वाला है, इसकी दो धागे हमने रखने हैं। दो धागों में से फर्स्ट चैन है जो उसमें से हमने निकालना है। पहले तो हमने धागा निकालना है, फिर देखिए एक बार निकाला, दो बार निकाला। हमने दो बार बल लिया था, दो बार निकाल लिया, फिर से हमने दो बार बल लेना है, एक और दो। अब यहीं से हमने देखिए इस तरह से क्रोशिया को डालना है। पहले धागा लेके आना, लूप निकालना है, फिर एक दो। ये हो गए हमारे पास चार धागे, हमने पांच करने हैं। तीसरी बार हमने फिर से दो बार बल लेना है और इसी जगह से फिर से हमने बनाना है। देखिए एक बार और दो बार। देखिए अब हमारे पास पांच स्टिच पूरे हो गए हैं। अब पांचों में से इकट्ठा निकालेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चैन बनाकर देखिए नेक्स्ट वाली जो हमारी ये सिंगल क्रोशिया है, इसके ऊपर हमने सिंगल क्रोशिया बना देना है। देखिए इस तरह से हमने ये दो के ऊपर हमारा एक डिज़ाइन बनेगा, इसके ऊपर एक एक फ्लावर बनेगा। देखिए मैंने इसके अंदर हमारे पास बाईस बनाए थे, बाईस के ऊपर हमारे पास ग्यारह फ्लावर बनेंगे। देखिए आप इसको हर साइज़ में बना सकते हैं। देखिए हमारे पास जितनी छोटी ड्रेस लेंगे उतना ही हमारे पास ये मतलब जो घेरे के राउंड हम कम लगाएंगे। देखिए जीरो और एक के लिए आप यहाँ से सिर्फ दो राउंड लगाकर इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। जितने डबल क्रोशिया आपके यहाँ पे सेकंड राउंड में आएंगे, देखिए उसके हिसाब से, देखिए चार नहीं आने चाहिए, कम से कम हमारे पास पाँच तो बनने चाहिए। अगर चार बनाएंगे, चार भी बना सकते हैं, चार से हमारी जो ड्रेस है वो चौरस लगने लग जाती है। अगर आपको ऐसे पसंद है तो आप चार भी बना सकते हैं, नहीं तो पाँच बनेंगे। जीरो एक दो और तीन के लिए हमें पाँच ही हमारे पास बनेंगे। देखिए उसके बाद आपने यहाँ पे कितने भी आपके पास यहाँ पे आएंगे उस तरह हिसाब से आपके पास ये बनेंगे। इस तरह से हमारी बड़ी छोटी ड्रेस बन जाएगी। देखिए जो ये आप डायामीटर की बात है वो आप अपना जितना पसंद करते हैं आप उस हिसाब से बना सकते हैं, इसमें कोई बड़ा छोटे की बात नहीं है। चलिए इसको हम पूरे राउंड को कंप्लीट कर लेते हैं इसी तरह से। देखिए इस तरह से ये राउंड ख़त्म हो गया। देखिए इसको हम यहाँ पे जो हमारी ये पहली चैन है यहाँ पे इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। अब देखिए हमने क्या करना है, देखिए अब हमने क्या करना है, देखिए जो हमारे पास है ये चैन है, इसके अंदर हमने नाइन सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। देखिए नौ सिंगल क्रोशिया बनाए। देखिए जो हमने ये कम्प्लेक्स स्टिच बनाया था, देखिए उसके ऊपर जो हमारे पास यहाँ पे एक चैन है, यहाँ पे हमने एक स्लिप स्टिच देना है इस तरह से। अब देखिए हमने क्या करना है, हमने जो ये बनाया था यहाँ पे हमने वर्क करना है। देखिए यहाँ पे हमारे पास, देखिए मैं आपको दिखाऊंगी, एक, दो, तीन, चार, चार स्टिच है हमारे पास यहाँ पे। देखिए जो फर्स्ट वाली स्टिच है उसके ऊपर हमने काम करना है। देखिए यहाँ पे इसके अंदर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। इसको इस तरह से पकड़ लेंगे। देखिए इसको हम इस वर्क को इस तरह से पकड़ लेंगे और इसके अंदर से हमने नौ बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इसको साथ साथ लगा देंगे, सात। देखिए इसको हमने जो सिंगल क्रोशिया है वो थोड़ा लूज़ ही बनाना है क्योंकि हमने इसके ऊपर अभी वर्क भी करना है। नौ, देखिए नौ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम इसको टर्न करेंगे और इधर की जो इधर वाला वर्क है, बीच वाले दो हम छोड़ देंगे, इधर वाले इसके अंदर अब हमने नौ बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। देखिए नौ बना दिए हमारे पास। देखिए कुछ इस तरह से बन के आ गया। जो हमारे पास अब जो बीच में दो है इस वाली साइड में से हमने सेवन बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। इसी तरह से इसको टर्न कर लेंगे बस। एक, इसको इस तरह से पकड़ लेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। देखिए इसके अंदर हमने सात बना दिए। अब इसको फिर इस तरह घुमा लेंगे और जो एक बच गया है हमारे पास ये वाला, इसके अंदर भी हमने सात सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। यहीं से स्टार्ट कर देना, उसके अंदर क्रोशिया डालकर। देखिए इसको यहीं से इस तरह से पकड़ लेंगे हम, दो तीन चार पाँच छः और सात। देखिए इस तरह से मैं दिखाऊंगी आपको, इस तरह से ये वर्क बनकर आ गया है। देखिए अब हमने क्या करना है, अब हमने इसको इस साइड से घूम जाना है। अब हम इसको इस तरह से पकड़ेंगे और ये वाला जो इस साइड वाला है इस पे से हमने वर्क करना है। पहले इसके ऊपर हम वर्क करेंगे। देखिए आपको इस कलर पे दिखाऊंगी बनाकर। देखिए ये हमने आठ नंबर की ड्रेस तैयार की है और ये हमने चार नंबर की ड्रेस तैयार की है। देखिए ये तीन नंबर चार नंबर के लिए हमने इतना ही बनाना है। देखिए इसलिए मैंने आपको इस तरह से बनाकर दिखाया ताकि आपको छोटी बड़ी ड्रेस बनाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। देखिए इसके अंदर हम, इसके अंदर हमारे पास देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात बनकर आए हैं। इसके अंदर आठ नंबर के अंदर मेरे पास ये ग्यारह बनकर आए हैं। इसके अंदर हमारे ग्यारह फ्लावर बनेंगे, इसके अंदर हमारे पास सात फ्लावर बनेंगे। देखिए ये तीन नंबर के लिए और चार नंबर के लिए। अगर आपने पाँच नंबर और छः नंबर के लिए बनानी है तो आपके पास जो घेरा बनेगा ज़्यादा, क्योंकि उसके डबल क्रोशिया भी यहाँ पर ज़्यादा बनकर आएंगे तो हमारे ये पेटल्स भी ज़्यादा बनेंगे। देखिए हमारे पास सात पेटल हैं तो आठ भी बन सकते हैं, नौ, आपके हिसाब से कि आपने कितना घेरा रखना है। जितने आप राउंड ज़्यादा लगाएंगे उतने ही हमारे पास ये फ्लावर भी ज़्यादा आएंगे, क्योंकि हमारे पास ये डबल क्रोशिया बढ़ जाएंगे, इसलिए आप इस हिसाब से बनाएंगे। देखिए अगर आपने जीरो नंबर के लिए बनानी है, जीरो और एक के लिए बनाएंगे तो हम इसके राउंड कम बनाएंगे। तो देखिए इसके अंदर हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः सात आए हैं तो उसके अंदर हमारे पास पांच डिज़ाइन आ जाएंगे। इस तरह से मैंने आपको छोटी और बड़ी दोनों का साइज़ बनाकर दिखाया है। देखिए बाकी सारा कुछ मैंने सेम बना दिया है। इसकी चोली का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी सभी साइजेस का, और ये आप अपने हिसाब से जितना आपको डायमीटर चाहिए उस हिसाब से आप इसका डायमीटर बना सकते हैं। उसके बाद इसको काउंट करें छः के मल्टीपल से, छः में डिवाइड करना है, सॉरी हमने उसको जितने भी आएंगे उसके हिसाब से हमारे पास इवन नंबर में होने चाहिए, ऑड नंबर में हमारे ये बनकर नहीं आने चाहिए। बस इसी बात का हमने ध्यान रखना है।
देखिए हम इसको जब भी ये फ्लावर बनाने के लिए स्टार्ट करेंगे, आप यहाँ से भी हमने यहीं से स्टार्ट करना है इसको। देखिए हमने यहाँ से सिंगल क्रोशिया बनाते हुए जाना है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। देखिए जो हमारे पास ये सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इसको थोड़े लूज़ ही रखने हमने, ज़्यादा टाइट नहीं बनाना क्योंकि इसके ऊपर हमने वर्क करना है। और, और ये नौ, देखिए नौ बनाने के बाद जो हमने ये बनाया था इसके ऊपर जो चैन है टॉप पे, यहाँ पे इसके ऊपर हमने स्लिप स्टिच करना है इस तरह से। देखिए अब हमने क्या करना है, देखिए हमने, देखिए ये हमारे पास चार बनकर आए थे, एक, दो, तीन, चार, चार बार बनाए थे। इसके चारों के अंदर हमने वर्क करना है। देखिए सबसे पहले हमने इस साइड करना है, फिर हमने इस साइड करना है, फिर इसको टर्न करके इस साइड करना है, फिर इस साइड। देखिए हम पहले इस पर वर्क करेंगे यहाँ पे, इसके अंदर हमने नौ डब-, नौ सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। एक, देखिए इसको इस तरह से हम पकड़ लेंगे इस तरह से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। देखिए नौ सिंगल क्रोशिया हमने बना लिए हैं। अब हम देखिए इसको टर्न करेंगे इस साइड। अब इस साइड वाला जो है बाहर वाला इसको पकड़ेंगे और इसमें नौ सिंगल क्रोशिया करना है हमने यहाँ पे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। देखिए इसके अंदर भी हमने नौ बार सिंगल क्रोशिया कर लिया। अब देखिए हम इस साइड आएंगे, जो हमारे पास दो बच गए हैं, देखिए इस, इसके अंदर हम इस तरह से क्रोशिया को डाल लेंगे, इस पर वर्क करेंगे हमने। यहाँ पे हमने सात बार करना है, अंदर वाली एक, दो करना हमने सिंगल क्रोशिया ही है, सात बार करेंगे। तीन, चार, पाँच, छः और सात। के सात बार वर्क हो गया। अब हम इसको टर्न करेंगे, जो हमारे पास देखिए एक बीच में बच गया ये वाला। अब हमने इसके अंदर सात बार सिंगल क्रोशिया करना है। एक, कि इसको हम इस तरह से पकड़ लेंगे, इस तरह से। दो, तीन, चार। देखिए अगर लूज़ करेंगे तो हम इस साइड आप इसको कर सकते हैं। पाँच, छः और सात। के सात बार हमने इसको बना दिया है। अब देखिए हमने सात बार बनाने के बाद अब हमने क्या करना है, एक चैन बनानी है। अब देखिए हमने इसको यहीं से बैक करते जाना है, जिस पे हमने अभी बनाया है सात बार, इसको यहीं से इस तरह से पकड़ेंगे। एक चैन मैंने ऑलरेडी बना ली है। देखिए अब हमने जो सबसे पहली वाली स्टिच है उसके अंदर हमने देखिए सिंगल क्रोशिया करना है। सारी चैन के अंदर हमने सिंगल क्रोशिया करना है। सा, सात के ऊपर जो सात बार सिंगल क्रोशिया करना है। तीन, चार, पाँच, छः और सात। देखिए इस बार हो गया। अब हमने इस साइड वाले जो हमने सात ये बनाए थे सिंगल क्रोशिया, इसके ऊपर करना है। देखिए एक, देखिए हमें दिखाई दे रही है इसकी चैन। दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए अब हमने जो हमारे पास एक बच गया है सात इसका, देखिए हम छः पे हमने कर लिया है। देखिए इस तरह से। अब हम देखिए इसकी सेवन्थ पे आ गए हैं। इस पे हमने देखिए एक बार सिंगल क्रोशिया करना है और एक बार हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया करना है। अब देखिए हमने जो हमने यहाँ पे नौ बनाए थे इसके ऊपर वर्क करना है। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाना है।
देखिए एक में एक बार डबल क्रोशिया बनाना है हमने, एक में दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। जिसके अंदर हमने नौ नौ सिंगल क्रोशिया डाले थे उसके अंदर ये करना है। एक चैन में एक बार डबल क्रोशिया, दूसरी चैन में दो बार डबल क्रोशिया, एक चैन में एक डबल क्रोशिया, इसको इस तरह से पकड़ेंगे, दूसरी चैन में दो बार डबल क्रोशिया, एक में एक बार, एक में दो बार। अब एक में एक बार, दूसरी में दो बार। किस तरह सारा हमने इसी तरह से करते जाना है इसको। इसका पूरा पेटल तैयार कर लेते हैं हम इसका। नौ इधर के थे, नौ उधर के थे, सभी पे हमने इसी तरह से करके जाना है। दो बार, इसमें एक बार, इसमें दो बार, इसमें एक बार, इसमें दो बार, इसमें एक बार, इसमें दो बार। अब हमने देखिए इसको पूरा कर लिया है, दिखाऊंगी मैं हमारा। देखिए इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया है, देखिए ऐसे। अब हमने क्या करना है, देखिए हमने इस साइड तो देखिए जो हमारी ये आठ की चैन थी, नौ बार हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया था इस पर। अब हमने देखिए इसके जो पीछे ये है इस पे बनाना है। यहाँ से सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, और नौ। देखिए हमने क्या करना है, अब एक चैन डालनी है इस तरह से। अब हमने देखिए इसको यहीं से टर्न करेंगे। अब हमने ये दोनों वाली पे वर्क करना है। देखिए सबसे पहले हमने क्या करना है, इसका फर्स्ट वाली चैन के अंदर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है, फिर सेकंड के अंदर हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, फिर थर्ड के अंदर हमने डबल क्रोशिया बनाना है, फोर्थ के अंदर हमने फोर्थ और फिफ्थ के अंदर हमने दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक बार बना लिया, अब दूसरी में दो बार, दूसरी में दो बार। अब हमारे पास देखिए चार बच गए, चार के ऊपर हमने एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। हमारे पास यहाँ पे भी नौ नौ सिंगल क्रोशिया थे, यहाँ पे यहाँ पे हो गया। अब देखिए हमने जैसे इसको बना के लाए इस तरह से करना है। अब इस साइड हमने यहाँ से स्टार्ट करना है। देखिए सबसे पहले वाली चैन के अंदर हमने एक बार सिंगल क्रोशिया करना है, दूसरी में एक बार करना है, तीसरी में एक बार करना है और फोर्थ में एक बार करना है। देखिए हम इस वर्क को अब इस तरह से करते ले जाएंगे। कि अब फिफ्थ चैन में हमने दो बार डबल क्रोशिया करना है, सिक्स में दो बार करना है, देखिए सिक्स में दो बार करना है। अब हमने सेवन्थ में एक बार डबल क्रोशिया करना है और एट्थ में हाफ डबल क्रोशिया करना है और नाइन्थ में हमने सिंगल क्रोशिया करना है। देखिए ये लास्ट हमारी नाइन्थ बच गई है, इसमें हमने सिंगल क्रोशिया करना। अब एक चैन देकर हम इसको यहीं से टर्न करेंगे। अब देखिए हमने ये ऊपर वाला लास्ट वाला करना है। इसके लिए हमने देखिए क्या करना है, सबसे पहली वाली चैन में हमने सिंगल क्रोशिया, दूसरी में हाफ डबल क्रोशिया, तीसरी में हमने दो डबल क्रोशिया करने हैं तीसरी चैन में। अब उसके बाद चौथी में हमने एक बार, पांचवी में हमने एक बार, फिर सिक्स में हमने दो बार डबल क्रोशिया, फिर सेवन्थ में एक बार, एट्थ में एक बार और नाइन्थ में दो बार, और टेंथ में एक बार। देखिए अब हमने देखिए यहाँ पे यहाँ पे हमने इसमें भी दो बार करना है। अब हमने देखिए दो छोड़ लेने हमने, इसके अंदर हमने पहले तो एक में डबल क्रोशिया करना है एक, फिर इसके अंदर हमने क्या करना है ट्रिपल क्रोशिया, इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया करना है। फिर देखिए तीन बार बल लेने हैं, फोर्थ क्रोशिया करना है हमने, जो एक इस पेटल की एक ये वाली एक चैन बच गई हमने, इसके अंदर फोर्थ क्रोशिया करना है। फोर्थ क्रोशिया के लिए हमने तीन बार बल लिया है, ट्रिपल के लिए हम दो बार लेते हैं। देखिए दो बार निकालना, तीन बार और चार बार। अब देखिए हमने जैसे ही यहाँ पे किया है वो सेम वर्क हमने इस तरह डाउन करते जाना है। दो बार तीन बार बल लिया, फोर्थ क्रोशिया करना है फर्स्ट वाली चैन में, इस तरह से। अब देखिए हमने ट्रिपल क्रोशिया करना है नेक्स्ट चैन पे, ट्रिपल क्रोशिया हो गया। अब इसी चैन के अंदर हमने डबल क्रोशिया करना है एक। अब नेक्स्ट पे हमने दो डबल क्रोशिया करने हैं। देखिए उसके बाद हमने देखिए एक में एक बार, फिर नेक्स्ट में एक बार, फिर उससे नेक्स्ट में दो बार, इस तरह से हमने करते आना है। लास्ट के दो छोड़ लेंगे हम, देखिए एक बार, फिर इसमें एक बार और इसमें हमने दो बार डबल क्रोशिया। देखिए अब हमारे पास दो लास्ट बच गए हैं, इसमें हाफ डबल क्रोशिया, और लास्ट वाली के अंदर हमें सिंगल क्रोशिया। देखिए अब हमने देखिए जो हमारे पास ये यहाँ नेक्स्ट यहाँ पे सिंगल क्रोशिया किया हुआ है, यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे हम इसको इस तरह से। देखिए हमारा ये वर्क यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। इस तरह से देखिए ये बनेगा। देखिए कितना सुंदर बनकर आ रहा है ये फ्लावर, बहुत ही आसान है बनाना। देखिए आप इसको इसी तरह से बनाएं। देखिए मैं आपको एक बार और बता देती हूँ। सबसे पहले देखिए हमने यहाँ से नौ सिंगल क्रोशिया बनाकर लेकर जाने हैं। यहाँ से नौ सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद देखिए जो हमने यहाँ पे चार बार वर्क किया हुआ है इसके ऊपर नौ बार हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर इसको हम इस तरह से टर्न करेंगे, फिर हमने इसके ऊपर नौ बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर हम इसको फिर दोबारा से घुमाएंगे, इस साइड वाले पे हमने सात बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर इसको इस तरह से घुमाएंगे तो इस पर सात बार डबल क्रोशिया बनाना है। तो हमारे पास देखिए इस तरह से ये सभी पे इस तरह से वर्क हो जाएगा। उसके बाद हमने यहाँ पे आकर इसको जोड़ देना है। फिर यहीं से हमने देखिए इसको बैक करना है। हमने यहाँ पे देखिए सात सेंटर वाली में से हम स्टार्ट करेंगे, सात सिंगल क्रोशिया के ऊपर सात सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इस साइड आएंगे, सात सिंगल क्रोशिया के ऊपर हमने छः सिंगल क्रोशिया के ऊपर छः सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। सातवें के ऊपर हमने एक हाफ डबल क्रोशिया और एक डबल क्रोशिया बनाना है। फिर हमने उसके बाद देखिए इसको किया, फिर इस साइड आ जाना है हमने। इस साइड मैंने देखिए हमने आपको सारा कुछ बताया है। एक के अंदर एक डबल क्रोशिया, एक के अंदर दो, एक के अंदर एक, एक के अंदर दो, इस तरह सारा पैटर्न हमने इस तरह से बना लाना है इसको इस तरह से राउंड से। उसके बाद हमने फिर यहाँ पे नौ सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। फिर उसके बाद मैंने सारा इसके अंदर बताया है आपको। इस तरह से हमने इसको वर्क को कंप्लीट करना है। चलिए हम इसको पूरा कर लेते हैं, सारे फ्लावर बना लेते हैं। देखिए हमने इस तरह से इसकी जो हमने ये पैटर्न बनाए हैं इसकी हमने बीडिंग भी करनी है। देखिए इसकी मैंने रिवर्स बीडिंग की है, आप चाहे दूसरे सिंगल क्रोशिया वाले भी कर सकते हैं। देखिए आप इसको कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, यहाँ से स्टार्ट कर लें, कहीं से भी कर लें। देखिए इस तरह से करना है हमने। चैन में से देखिए धागे को निकाला, दो का एक किया, फिर रिवर्स का देखिए बैक जाना है पीछे की तरफ, यहाँ क्रोशिया डाला इस तरह से, फिर पीछे वाली चैन में क्रोशिया डाला और इस तरह से हर एक चैन में हमने क्रोशिया डालता जाना है और दो का एक करते जाना है। देखिए इसको निकालना नहीं है, उसके अंदर ही रखना है क्रोशिया के अंदर। देखिए अब दो हो गए, दो का एक। देखिए इस धागे को हमने उतना ही खींचना है, इतना बड़ा नहीं खींचना, इतना ही रखना है कि जितना हमारा एक चैन जितना हो इतना।
इस तरह से हमने हर एक चैन में इसको करते जाना है। देखिए हमने यहाँ से स्टार्ट किया था इसको, यहाँ मान लो आपने यहाँ से स्टार्ट किया फर्स्ट चैन से, इसको सारा इस तरह से बनाते ले आए। फिर देखिए उसके बाद हमने इसको यहाँ पे जो यहाँ पे अटैच किया था यहाँ पे हम करना है और उसके बाद फिर से यहाँ से स्टार्ट कर देंगे हम इसको। साथ साथ जो चैन आ रही है हर एक चैन में से हमने इस तरह से करते जाना है। देखिए ये थोड़ी सी एम्ब्रॉयडरी जैसा वर्क बन जाता है। देखिए देखने में भी कितना सुंदर लगता है ये। देखिए दूसरी ड्रेस पर मैं आपको सिंगल क्रोशिया वाली बीडिंग करके दिखाऊंगी। आपको जो ठीक लगे आप उसी तरह से बना सकते हैं। देखिए ये मैंने चार और पाँच नंबर के लिए बनाई है, वो मैंने सात और आठ नंबर के लिए बनाई है। देखिए इस तरह से हमने सारे पूरे घेरे पे अब देखिए हमने इसको यहाँ नीचे यहाँ पे करना है। यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाया हुआ है वहाँ पे। अभी देखिए इसका एक स्टिच बाकी है, इसको यहाँ पे कर देंगे।
इस तरह से। देखिए अब हमने देखिए इसको जो हमने स्टार्ट किया था वहाँ से हमने क्रोशिया हुक को डालकर इसको इस तरह से खींच देना है और इसको यहाँ पे हम कट कर देंगे। देखिए इस तरह से ये बनकर तैयार हो गया है। देखिए ये वाली साइड है जो हमने हर एक के ऊपर इस तरह से कर देनी है। और देखिए जो हमारा ये कॉर्नर है इसको आप हल्का सा टच कर दें, ये बुनाई से बाहर आ जाएगा। देखिए पेटल की शेप में आ गया है। देखिए इस तरह से ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। देखिए ये ड्रेस आप चार, पाँच और छः नंबर के लिए आप इतना ही साइज़ बना सकते हैं। देखिए क्योंकि इसकी जो छोटा साइज़ है ज़ीरो और एक नंबर का मैं आपको वो भी साइज़ बनाकर दिखाऊंगी कि देखिए सभी जो हैं सभी कहते हैं कि मैम हमें अपने साइज़ का बताएं, इसलिए मैंने इस डिज़ाइन में सभी साइज़ की ड्रेसेस तैयार की हैं। देखिए ये मैंने देखिए जो मैंने ये आठ नंबर की ड्रेस बनाई है। देखिए इसके अंदर जो हमने ये फ्लावर बनाए हैं इसके अंदर मैंने बीडिंग कर दी है। देखिए और इसके अंदर मैंने ये फ्लावर पर बीडिंग नहीं की, सिर्फ बाहर की है। आपको देखिए जिस तरह से सेट लगे आप उस तरह से कर सकते हैं। देखिए इसका भी मैं आपको सिखा देती हूँ कि हमने कैसे करनी है। देखिए दोनों तरह से ही अच्छी लगती हैं ड्रेस। देखिए हमने इसको यहाँ से स्टार्ट करनी है, यहाँ से सबसे पहले हमने यहाँ पे क्रोशिया हुक को डालकर एक चैन बना लेनी है। धागा हमारा देखिए फिक्स हो जाएगा। फिर यहीं से हमने एक इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाना है। अब हमने रिवर्स से जाना है। देखिए नेक्स्ट वाली चैन में इस तरह से बनाते जाना है हर एक चैन में से। हर एक चैन में हमने इसको बनाना है। जैसे ये राउंड में है वैसे ही हमने इसको बनाते जाना है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा घुमाकर।
देखिए इस तरह से हमने इस पूरी डिज़ाइन पे वर्क कर लेना इस तरह से सारा, इस तरह से देखिए इसके सारा घुमा लाएंगे सारे एक चैन में से। देखिए इस तरह से हमारी ये दोनों ड्रेस तैयार हो गई हैं। देखिए जो छोटी ड्रेस बनाई है चार नंबर पाँच नंबर के लिए, ये मैंने आठ और नौ नंबर के लिए बनाई है। देखिए अगर आपने छः नंबर के लिए बनानी है तो भी आप इतने ही पेटल तैयार कर सकते हैं। अगर आपको राउंड ज़्यादा चाहिए तो आप एक राउंड और देकर तो हमारा एक पेटल और बढ़ जाएगा। ठीक है, और छोटी जो ड्रेस बनानी है जीरो और एक नंबर के लिए मैं उसके भी आपके लिए अलग से एक वीडियो बनाऊंगी। तो देखिए इस तरह से आप बड़ी छोटी बना सकते हैं। देखिए अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.